वाल्कम तो मैं चैनल टाइमसी रिव्यूव अब मैं अपने चैनल पर एक डिफरेंट काइंड वीडियो लेकर आए हूँ यह जो वीडियो है एक डिफरेंट वीडियो है जो नॉर्मली मैं अपने चैनल पर करता हूँ पीटर्स कंपरिजन वीडियो है आइफून 13 Pro Max ते स्पीटर्स कंपरिजन है वो किया जाएगा आइफून 12 Pro Max से साथ यहां पर अगरेंट के थोड़े बारें चिपसेट के बारें में बात करूं जो चिपसेट आइफून 13 Pro Max में है वो A Bionic 15 5NM चिपसेट है और जो के आइफून 12 Pro Max में है वो A Bionic 14 5NM चिपसेट है लेकिन यहां पर दोनों में जो सिमिलारेटी है इन दोनों की रैम बिल्कुल सेम है जो कि 6GB रैम है लेकिन जो आइफून 13 Pro Max से वो लेटर टाउस के लेटर चिपसेट है है यह Bionic 15 5NM चिपसेट जो है इदर देखना है कि दोनों के अंदर स्पीड टेफ्स का जो डिफ्रेंट्स है वो कौन सा फून ज्यादा फास्ट है तो इदर सबसे पहले मैं दोनों फून को कर लेता हूं आन तो इदर सेंट का स्पीड टेफ्स जो शूरू करता हूं दोनों फून यहां पर आन हो चुके हैं इदर देखना है कि पहले कौन सा फून कंप्लीटली आन होता है इदर अब में पास आईफंस तली मैक जो है वह उन हो गया है जबकि आइफ़ून संहें मैश्थि अन हो गया है लेकि इसीक्टा was देखा जा आक्ता कि आइफ़ून टरचीं प्रमेंटों ज्यादा फासे कंपरिंस सब्रोंों मेस झांप्धन का चुछ के हैं निए Tack से पहले मैं यहां पर दिखाता चलू कि जो बैक्ग्राउंड में कोई भी चीज ऑन नहीं है अगर होती तो इसको ऐसे करने से वह विजिबल हो जाती यहां पर मैं अपना स्पीटस कंपरेजन बेगें करता हूं सबसे पहले जो गेम है वह फूट निंजा है इसको मैं आउन कर करके चेक करता हूं स्पीटस वन टू ट्री यहां पर देखा जा सकता है कि आईपून फ्रीटीन प्रो मैक जो है उसमें फूट निंजा पहले आन हो गई है और इज़े जो डिफेरेंस ता वो इतना ज्यादा नहीं था लेकिन वह डिफेरेंस नवर आ रहा था कि आईपून 13 वो मैक वह ज्यादा फास है अब अपनी सेकेंड वीडियो मैक पर टक्स करता हूं वा शोरी गेम जो के सब्वे सर्फ है वन टू ट्री यहां पर भी आईपून 13 वो मैक में जो है सब्वे सर्फ जल्दी आन हो गई है लेकिन यहां पर कमस्पैरिटिबली जो इनका डूरेशन था आन होने का वह फूर्टिन जासे कम था इदर का और मैंना से कुछ सेकेंड का फ़र्स के हैं कि आईपून 13 वो मैक पास था अब थ तर्ड गेम है वो पब जी मुबाइल है यह हैवी गेम है इनका पता लगेगा सही वाला मैं इनको आन कटाऊं वान टू ट्री अब इज़र आईफून 13 वो मैक स्टार्ट हो गये जबकि आईफून 12 मैक अभी बैस अभी का रहाए आइफून 12 वो मैक पी स्टार्ट हो गया है लेकिन यहाप पर जो डिफेंस है वह माईन चाल मेरे हाल से यहाँ आपर आइफून 13 वो मैक ज्यादा फास है इजा जिए प बिल्कुल रेकेनाइज हो रहा है कि आइपोन 13 पॉर मेक्स अंपरिटिव आइपोन 12 पॉर मेक्स से फार्ट रहा गया है इस गेम को कंप्लीट्री ओन करने में अब इसे जो नेक्स वीडियो है वह एक्स टू ब्लॉक है ब्लॉक यह मैं जल्दी से उन करता हूं 123 यह दोनों के इतना हाफ पर नहीं है यहां पर कंप्लीट्ली जो डिफ्रेंस था वह इतना ज्यादा नहीं था लेकिन आइपोन 13 पॉर मेक्स अर गेम जल्दी चान हुई है अब केंडिक्रेश आइफून 13 पॉर मैक पर स्टाल होगी जैब के मिरो मेच से गल्ती से आइफून 12 पॉर मेक्स पे जो त्वी गेम जल्दी आप मैने प्लेय कर दिए लिकिन फिर भी आइफून 13 पॉर मैक जल्दी आप गेम को आन कर गया यहां पर डिफरेंस था वह आइ पर मेरे पाफ यहां पर नेक्स गेम है इसको मैं जल्दी से प्लेय कर लेता हूं 123 इंदर भी आइफून 13 पॉर मैक जो है वो गेम को ज्यादा जल्दी प्लेय करने में मेरा से इसको स्पीड है वो ज्यादा अच्छी है और इसको अंदर टाइम इतना ज्यादा ड्यूरेशन का फर्क नहीं था कुछ शाकिंड का लिगे फिर आइफून 13 पॉर मैक ज्यादा इसको आउन कर लिया है गेम को अब यहां पर जो आइफून फॉर मैक पर जल्दी आनों कि जब्कि उस पर भी लोड हो रही है आइफून 13 पॉर मैक पर भी आन हो गया यहां पर भी जो पीड का जो इसका जा सकता था कि आइफून 13 पॉर मैक पास्टा यहां पर लाव फॉर फाइनल गेम है टेंपल रण वन टू ट्री यहां पर जो लाव गेम है टेंपल रण यहां पर थोड़ा सा जो डिफेंट नवर है कि आइफून 12 फॉर मैक फास्ट रह गया है और टेंपल रण को प्ले करने में तो यह थी आज की वीडियो मैं उम्मीड करता हूं कि जो मैं एक नई स्पीड टस्ट कंपरेजन वीडियो लेकर आएंगी और अगर आपकी वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को जरूर लाइक करें मुझे कमेंट में प्ता है अगर आपको इन फूटर और फून कैसी वीडियो चाहिए तो मैं जरूर लेकर आउंगा यहां इवन के वीडियो आने वाज वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मिलता रहे और प्लीज प्लीज चैनल को सब्क्राइब करें मुझे हैल्प करें मेरे चैनल को ग्रोव करने में थैंकियो सो मच अलाहाफिछ